Hey everyone, so good morning to all of you and welcome to logic pathshala. आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम पढ़ने वाले हैं Tribes of India. आप लोगों की बहुत इसकी डिमांड भी थी कि Tribes of India के बारे में बताइए, भारत के जनजातियाँ। तो स्टेट वाइज हम लोग यहाँ पर इसको याद करने की कोशिश करेंगे, थोड़ा बहुत निमोनिक टेक्निक्स का यूज़ करेंगे यानी memory technique का यूज़ करेंगे ताकि हम लोगों को याद रह सके और एग्जाम में हम लोग यहाँ से क्वेश्चन सॉल्व आउट कर सके, ठीक है। और ऑल्सो मैं इस वीडियो का पीडीएफ आपको शेयर कर दूंगी टेलीग्राम से, सो आप लोग वहां से सारे पीडीएफ ले सकते हैं। और इस वीडियो को कंप्लीट देखें क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारी जो नॉलेज है वो मिलेगी, ठीक है। और भी कोई स्पेशल वीडियो की रिक्वेस्ट हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो को शेयर करें देखिए सभी के साथ, ताकि और भी स्टूडेंट्स को यहाँ पर logicpathshala channel से क्या पता चल सके, जुड़ सके, तो इस फैमिली को और ग्रो करने में हेल्प करें, ठीक है। चलिए फिर शुरू करते हैं आज के इस इंपॉर्टेंट क्लास को। सबसे पहले हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट समझ लेते हैं, ठीक है। इसके बाद हम स्टेट वाइज इसको पढ़ेंगे। तो देखिए सबसे पहले जो भी हम लोग इस ट्राइब्स वगैरह ट्राइब्स का पूरा चैप्टर पढ़ रहे हैं, ये जो पूरा चैप्टर है ये आपका 2011 की जो सेंसस आया था यानी जनगणना हुई थी उसके आंकड़े हैं पूरे, ठीक है। जब नेक्स्ट बार आंकड़े दिए जाएंगे तो उस टाइम जो भी चेंजेस चेंज हो जाएंगे तब हम एक नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए बना देंगे, ठीक है। तो देखो 2011 के अनुसार भारत की जो टोटल जनसंख्या है उसमें 8.61% जो है वो टोटल पॉपुलेशन का कौन है, ट्राइब्स हैं, यानी जो ट्राइबल पीपल्स हैं उनके अगर हम परसेंटेज की बात करें हमारे टोटल पॉपुलेशन में, तो पूछा जाता है ना कि ट्राइब्स की कितनी परसेंटेज है, तो 8.61% है। किसी भी जनजाति समुदाय को या कोई ट्राइबल कम्युनिटी है उसे नोटिफाई करने का राइट किसके पास होता है, प्रेसिडेंट के पास होता है। तो ध्यान रखिएगा, एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है। उसके बाद एक क्वेश्चन बनेगा आपका, लार्जेस्ट ट्राइबल कम्युनिटी हमारी इंडिया की कौन सी है, जो सबसे ज़्यादा जो संख्या आप कह लो परसेंट सबसे ज़्यादा कम्युनिटी है वो है भील, ठीक है। भील जो है वो उसके सबसे ज़्यादा आपको कम्युनिटी मिलेगी हमारी इंडिया में, ठीक है। ये डायरेक्ट क्वेश्चन बनेंगे। उसके बाद देखो ये चार जो यहाँ पे चीज़ें लिख रही हैं इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या हाईएस्ट ट्राइबल पॉपुलेशन कौन से स्टेट में है। तो सबसे ज़्यादा अगर हम पॉपुलेशन की बात करें तो हाईएस्ट ट्राइबल पॉपुलेशन है मध्य प्रदेश में, और मिनिमम ट्राइबल पॉपुलेशन कहाँ पे है, गोवा में है, ठीक है। हाईएस्ट मिनिमम याद हो जाएगा, मध्य में हाईएस्ट है मध्य प्रदेश में और गोवा में मिनिमम है। गोवा सबसे छोटा स्टेट है तो ऐसे याद कर लो कि गोवा में छोटा है तो सबसे छोट कम पॉपुलेशन है वहाँ पे ट्राइबल्स की।
उसके बाद ये तो पॉपुलेशन के कैटेगरी वाइज हुआ। अब परसेंटेज में अगर पूछा जाए तो हाईएस्ट ट्राइबल परसेंटेज है आपकी मिजोरम में, ठीक है। और अगर आपको यूटी में पूछ लिया जाए तो हाईएस्ट ट्राइबल परसेंटेज कौन सी यूटी में है, तो वो लक्षद्वीप में है, ठीक है। तो क्वेश्चन डायरेक्ट बनेगा कि भाई बताइए कि कौन सी यूटी है जहाँ पे हाईएस्ट ट्राइब परसेंटेज है, तो आप लोगों का आंसर डायरेक्टली क्या हो जाएगा, लक्षद्वीप हो जाएगा, ठीक है। अब देखो कुछ यहाँ पे की पॉइंट्स मैंने आप लोगों को मेंशन किए हुए हैं। देखो जो ट्राइबल्स हैं उनको हमने कैटेगरीज में थोड़ा डिवाइड किया हुआ है। जैसे आपका मंगलॉइड जो प्रजाति है वो आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगी कि ईस्ट वाली स्टेट्स जो हैं, जैसे आपका असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, इधर स्टेट्स में जो आपकी ट्राइबल्स हों वो मंगोलॉइड प्रजाति की मिलेंगी, ठीक है। उसके बाद देखो अंडमान निकोबार और उधर केरला वगैरह के साइड में आपको निग्रेटो प्रजाति मिलेंगी, यानी निग्रेटो ट्राइब्स मिलेंगे, ओके। और मध्य में लाइक आपका मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और झारखंड, ये जो इलाका है यहाँ का, वहाँ पे आपको प्रोटो ऑस्ट्रियॉइड प्रजातियाँ मिलेंगी, जैसे गोंड हो गया, भील, संथाल, ये, ठीक है। तो एक छोटा सा की पॉइंट से ध्यान रखिएगा, मंगलोइड प्रजाति किधर की तरफ है, ईस्ट की तरफ है। निग्रेटो आपको साउथ डायरेक्शन में मिल जाएंगी, ठीक है। प्रोटो ऑस्ट्रॉइड मिड वाली में आपको मध्य में जो स्टेट्स वगैरह हैं और थोड़े बहुत आपके जो वेस्ट वाले स्टेट है वहाँ पे मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये सब हिस्ट्री को हमने डिवाइड किया हुआ है ताकि ईजी हो अंडरस्टैंड करने में भी, और इन सारी चीज़ों को लेकर ही हमें पढ़ना है। तो आप लोगों को थोड़ी बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन भी होनी चाहिए अगर आप कोई चैप्टर पढ़ रही हो तो। क्लियर हो गया इतना सारा। चलिए अब हम स्टेट से शुरू करेंगे, बिल्कुल थोड़ी थोड़ी अगर कोई की पॉइंट्स होंगे तो उनको भी जानते रहेंगे, ठीक है। सबसे पहले जम्मू कश्मीर की बात कर लेते हैं। अब तो यूटी हो गया है जम्मू कश्मीर, ठीक है। और यहाँ पे एक फेमस फेमस यहाँ की जो ट्राइब है वो है गुज्जर। गुज्जर जो है वो देखो एक मुस्लिम ट्राइब है, ठीक है। याद कैसे करेंगे, देखो जम्मू कश्मीर अगर हम जा रहे हैं तो वहाँ से हम मतलब अगर हम कहीं घूमने जा रहे हैं, है ना, तो हम गुजरते गुजरते जम्मू पहुँच गए, या फिर आप कह लो कि जम्मू में जाकर हम जम गए, वहाँ से गुजर रहे थे, वहाँ से गुजर ही क्या रहे थे जम्मू में, लेकिन हम जम गए, इतनी ठंड थी वहाँ पे, ठीक है। ऐसे भी याद कर सकते हो, तो आपको गुज्जर यहाँ से याद हो जाएगा, कहाँ पे, जम्मू कश्मीर में। उसके बाद आता है हिमाचल प्रदेश में। देखो फेमस फेमस लिखी हुई है मैंने, वैसे बहुत बहुत सारी ट्राइब्स भी हैं, बट एग्जाम के लिहाज से जो फेमस है वही पढ़ना है। यहाँ पे फेमस है गद्दी, बकरवाल और किन्नौर। और प्रमुख की पॉइंट्स देख लीजिए, जो गद्दी और बकरवाल ट्राइब्स हैं वो भेड़ और बकरी पालते हैं, यानी शीप्स और गोट पालते हैं, उन्हीं के प्रोडक्ट्स पर वो डिपेंड करते हैं। जो भी वो शीप या गोट से जो प्रोडक्ट्स बन पाते हैं उन्हीं पे वो पूरा तरीके से आश्रित होते हैं, डिपेंड होते हैं, ठीक है।
अब देखो हिमाचल प्रदेश, हिमाचल से हम लोगों ने क्या निकाला, हिम निकाला। हिम का मतलब होता है बर्फ। बर्फ़ भी वाइट कलर की होती है, है ना। एक तरीके से हमें लगे कि जैसे बर्फ़ की चादर है, बहुत बड़ी चादर है, बहुत एक गद्दा सा बना हुआ है बर्फ़ का, ऐसे समझ लो, ठीक है। और वहीं हमने, वहीं हम क्या, हमने क्या किया कि हिमाचल हिम जैसे गद्दे पे बैठे और वहीं किनारे पे बकवास करनी शुरू कर दी, ठीक है। बकवास का मतलब क्या हो गया कि हम गपशप करनी शुरू कर दी किनारे पे, ठीक है। तो किनारे से किन्नौर हो जाएगा, बकर बकर करना शुरू कर दिया मतलब बकरवाल, ठीक है। क्या, हिम की गद्दी पर बैठकर, ओके। तो हिम से हिमाचल प्रदेश। छोटे छोटे की पॉइंट्स हम लोग को पकड़ने हैं जिसे हम याद कर सकें, और अगर आप डायरेक्ट याद कर सकते हो तो भाई इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है, है ना। आगे देखो उत्तराखंड। उत्तराखंड में फेमस थारू है, बुक्सा, भोटिया, जौनसारी। और फेमस देखो की पॉइंट्स क्या हैं, ये बहुत पूछा जाता है कि कौन सी ऐसी ट्राइब है जो दीपावली फेस्टिवल को यानी दिवाली फेस्टिवल को शोक पर्व के रूप में मनाती है, तो वो कौन सी ट्राइब है, थारू ट्राइब है। और सबसे ज़्यादा यहाँ पे थारू ट्राइब मिलती है उत्तराखंड में, ठीक है। ओके, इतना याद करना है, ये हो जाएगा। आप देखो कैसे हम लोग याद करेंगे। उत्तराखंड, यहाँ पे हमारे पास क्या क्या है, देखो थारू, बुक्सा, भोटिया और जौनसारी, ठीक है। उत्तराखंड से हम लोग क्या बना लेंगे, उत्तर बना लेते हैं, ठीक है। कि क्या हुआ देखो, उत्तर की दिशा में, ठीक है, हमारे पास ना थार एक गाड़ी है। थार तो सुना ही होगा, बहुत फेमस कार है, बहुत अच्छी लगती है देखने में ना। थार एक कार है और उस कार से हम क्या कर रहे हैं, आ, उत्तर की दिशा में जा रहे हैं, ठीक है। जौन सा भी वहाँ पे हमें गाँव मिला, क्या मैंने बोला, जौन सा भी हमें वहाँ पे गाँव मिला, ठीक है। वहाँ पे सब यही बोलते हैं कि भूत है यहाँ पे, बहुत भूत है। गाँव वगैरह में स्टोरी सुनी होगी ना आपने भूतों की, तो ऐसे वहाँ पे बोलने लगे। तो हम उत्तर में थार से हम अपने उत्तर में जा रहे थे और जौन सा गाँव मिल रहा था, सारे गाँव वाले यही बोल रहे थे कि यहाँ पे बहुत सारे भूत मिलते हैं। तो देखो जौन सा, जौन से जौन सारी हो जाएगा, भूत से भोटिया आपको बन जाएगा थोड़ा सा, और थार से जा रहे थे मतलब थारू भी हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे आप कुछ भी बना सकते हो, बस याद होना चाहिए, है ना। उत्तर प्रदेश में देखो गोंड और खरबार यहाँ पे फेमस है। गोंड यहाँ पे सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट ट्राइब है, जो सबसे ज़्यादा यहाँ पे उत्तर प्रदेश में मिलेगी आपको ट्राइब, ठीक है। गोंड, गोंड से हम गोंद बना देंगे, ठीक है। कि अगर हमें क्या चाहिए, देखो हमें गोंद क्या होता है, चिपकता है, है ना, चिपकता है। तो प्रदेश मतलब जैसे प्रदेश में आप लोग क्या निकाल सकते हो, परेड निकाल लो। कि परेड में क्या होता है ना, देखो बहुत भीड़ भाड़ होती है, है ना, भीड़ भाड़ तो लोग चिपक चिपक के परेड कर रहे होते हैं, तो ऐसे लोग चिपक चिपक के ना गोंद की तरह परेड कर रहे हैं, ठीक है। और वॉर की तैयारी हो रही है, तो खरवार में वॉर भी आ रहा है, तो वॉर से आप ऐसे भी याद कर सकते हो, okay. Next is Rajasthan. Rajasthan में बहुत फेमस ट्राइब है मीना और कालबेलिया, तो बहुत ही फेमस पूछा जाता है। एक है गरसिया। कालबेलिया जो प्रजाति है यानी कम्युनिटी है वो स्नेक ट्राइब कही जाती है, ठीक है। तो स्नेक ट्राइब के नाम से कौन फेमस है, कालबेलिया, ऐसे भी क्वेश्चन पूछ सकती है।
राजस्थान में तो आपने देखा भी होगा जो ज्वेलरीज बनी होती हैं उसमें मीनाकारी बहुत होती है, मीना का वर्क बहुत होता है, ठीक है, ऐसे भी याद कर सकते हो। और राजाओं के समय क्या होता था, देखो मतलब राजस्थान कहते हैं ना, राजाओं का प्लेस इसको बोला जाता है, तो वो काल मतलब वो काल बीत गया। कौन सा काल बीत गया? राजाओं का काल बीत गया, ठीक है। तो काल बीत से मतलब कालबेलिया हो जाएगा, तो इसे ऐसे हम याद करेंगे। नेक्स्ट इज मध्य प्रदेश। यहाँ पे भील, कोल, लंबाड़ी, बैगा, गोंड ये सब फेमस है, मतलब ये सब प्रजातियाँ हैं, बट सबसे ज़्यादा यहाँ पर भील मिलेगी, ठीक है। तो भील सबसे ज़्यादा फेमस है। और यहाँ पे अगर हम बैगा की बात करें तो बैगा जो कम्युनिटी है वो पूरी तरीके से नेचर पे डिपेंड होती है, ठीक है, ऐसे हम याद करेंगे, ठीक है। अब देखो याद कैसे करें, मध्य प्रदेश, मध्य का मतलब होता है बीच, ठीक है। तो हमने क्या बोला कि जो भील, देखो भील, आपने भील से भेल बनाओ, भेल के बीच में भेलपूरी खाई होगी ना, भेल के बीच में क्या क्या चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ होती हैं भेल के बीच में। आ, आपको नमकीन्स मिलेगी, आपको उसमें मूंगफली डली हुई पड़ती है, फिर ऊपर से नींबू निचोड़ा जाता है, मज़ा ही आ जाता है। तो भेल के बीच में बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, तो बीच है मध्य प्रदेश, बिल्कुल अच्छे से रिलेट करोगे आप, ठीक है। और एक लंबे से पेपर में देते हैं भेल बना के ना, ऐसा देखा हो ना, कोन टाइप का लंबा सा पेपर होता है, है ना, ऐसे तो लंबा से लंबाड़ी भी याद हो जाएगा। और भेल में बहुत सारे दाने दाने होते हैं, तो गोंद की तरह वो एक साथ ऐसे चिपके हुए लगते हैं जब उसमें हम नींबू डाल देते हैं। तो देखो कुछ भी बना सकते हो आप लोग को जो मन हो आप लोग वैसे याद करो, ठीक है। तो ऐसे हम लोग कुछ भी याद कर सकते हैं। अगर हमारे पास क्वेश्चन भी आएगा कि भैया लंबाड़ी कहाँ पे कम्युनिटी मिलती है, कौन से स्टेट में, ठीक है, तो याद करो हमने भेल से शुरुआत करी थी कि भेल एक लंबे से पेपर में डाल के देते हैं, बीचों बीच उसमें बहुत सारा माल पड़ा होता है, है ना। तो हमने ऐसे याद कर लिया, तो लंबा से लंबाड़ी याद हो गया था, ठीक है, ऐसे याद हो जाएगा। छत्तीसगढ़ में देखो अगरिया और भारिया, ये दो आपको ट्राइब्स मिलेंगी, ठीक है। अगर ऐसे याद कर लो कि अगर छत्तीस अगर छत्तीस भार उठा लिया, मान लो आपने छत्तीस लोगों का भार उठा लिया, तो समझ लो कि आपने गढ़ पे विजय पा ली, ऐसे है ना। छत्तीस लोगों का भार उठा लिया तो कोई भाई आम बात थोड़ी ना है छत्तीस लोगों का भार उठाना, तो इसका मतलब आपने गढ़ पे विजय प्राप्त कर ली, ठीक है। तो छत्तीस यानी छत्तीसगढ़, अगर से अगरिया हो जाएगा और बाहर से भारिया हो जाएगा, क्लियर, ऐसे याद हो जाएगा बिल्कुल अच्छे से। उसके बाद देखो झारखंड में मिलेंगी आपको संथाल, मुंडा, गोंड और हो। आप ये सोचोगे कि मैम गोंड तो यहाँ पे भी आ गई, देखो मैंने आपको बताया था कि जो ट्राइब्स हैं वो ज़रूरी नहीं कि एक ही स्टेट में हो, आपका दूसरे स्टेट में भी उसकी कम्युनिटी रह सकती है, तो आपको ऐसे छोटी छोटी चीज़ें याद करनी होंगी। यहाँ पे मुंडा बहुत ज़्यादा फेमस है क्योंकि आपने बिरसा मुंडा का नाम सुना होगा, जो एक आंदोलन हुआ था, मूवमेंट हुआ था स्वतंत्रता आंदोलन में, एक बहुत ही मतलब फेमस आंदोलन था उस टाइम का हमारी स्वतंत्रता को लेके। और जो मुंडा जनजाति है उनका प्रमुख त्यौहार सरहुल होता है। पूछा जाता है कि सरहुल कौन से जनजाति का बहुत ही फेमस फेस्टिवल है, तो ये मुंडा प्रजाति का है जो कि वसंत आगमन पर मनाया जाता है।
और जो मुंडा ट्राइब्स थे वो जो मृतक थे, मतलब जो मर जाते हैं उनकी हड्डियों को मिट्टी के बर्तन में रखते थे, ठीक है। तो मुंडा तो आप लोग प्लीज़ अच्छे से बिल्कुल याद कर लेना, ठीक है। आ, मतलब ऐसे याद कर सकते हो, देखो झारखंड, झार मतलब झाड़ियों में, झाड़ियों में एक तरीके से क्या मुंडा से आप लोग निकालो, जैसे वो जाता है ना बच्चों का मुंडन होता है, ऐसे याद करो, ठीक है। तो बच्चों का क्या हो रहा है, मुंडन हो रहा है, तो बच्चों का मुंडन हो रहा है तो हमने क्या किया, बच्चे बहुत मतलब उसके बाल इतने ज़्यादा झड़ रहे थे ना, तो हमने उसका मुंडन करवा दिया। तो झड़ रहे थे तो मुंडन करवा दिया, तो मुंडन से मुंडा हो जाएगा और झड़ रहे थे मतलब झारखंड हो जाएगा। तो फेमस है यहाँ के ट्राइब्स, उसे याद रखिएगा। नेक्स्ट इज गुजरात। गुजरात के फेमस ट्राइब है डाफर, तोडिया, दुबला, भील। भील यहाँ पे भी मिलती है, मध्य प्रदेश में भी भील की ट्राइब्स मिलेंगी आपको और यहाँ पर भी मिलेंगी, ठीक है। ओके, गुजरात, ठीक है, गुजर गई रात, ऐसे डाफर जैसी रात थी, मतलब डर लग डर लग रहा था, ऐसी रात थी कि, लेकिन फिर भी क्या हुआ, वो रात गुजर गई, ठीक है। वहाँ पे बहुत तोड़ फोड़ हुई और इतनी तोड़ फोड़ हुई, अब दुबले पतले इंसान क्या करेंगे तोड़ फोड़ में, डर ही लगेगा दुबले पतले इंसान को। तो बस वो रात क्या हुई, गुजर गई डर डर से, और डर डर में क्या हो गया, इंसान और दुबला और हो गया, ठीक है। तो ऐसे करके हम लोग इसकी सारी ट्राइब्स को याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है देखो बिहार। बिहार में फेमस है संथाल, गोंड और खरवार, ठीक है। तो इसको याद करना है हमें। अब देखो बिहार, बिहार में क्या आ रहा है आपका, हार आ रहा है, ठीक है। तो अब हम हार से ही बनाएंगे, ठीक है। देखो खरवार में वार आ रहा है, वॉर में तो हार जीत लगी रहती है, तो ये डायरेक्ट हमें याद हो जाएगा, है ना। लोग क्या होते हैं, इधर से उधर भागते रहते हैं। गो, गोंड में गो आ रहा है तो गो मतलब भागना, वॉर में इधर उधर लोग भागते रहते हैं, ओके। और जब सन निकलता है तो वॉर शुरू हो जाती है, सन से मतलब संथाल, और वॉर में हार जीत होती रहती है, तो हार से बिहार हो जाएगा, ठीक है। सारे याद हो जाएंगे। Next is West Bengal. West Bengal में भी संथाल मिलेंगी आपको, उरांव, मुंडा और भुमजी, ये मिलेंगी आप लोगों को कहाँ पे, वेस्ट बंगाल में, यानी पश्चिम बंगाल में, ठीक है। तो बंगले पे भी सन जब आता है तो अच्छा लगता है ना, धूप पड़ती है बंगले के ऊपर तो बहुत अच्छी सी धूप पड़ती है। और यहाँ पे मतलब एक तरीके से हमें क्या लगता है कि उर्राव मतलब जब सन पड़ती है, जब सन की धूप पड़ती है तो पक्षी वगैरह भी बहुत उड़ते उड़ते मिलेंगे आपको, है ना। इस तरीके से हम लोग उर्राव को याद कर सकते हैं, क्लियर। और मन भी बहुत लगता है तो मन से मुंडा हो जाएगा। नेक्स्ट इज महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में फेमस है भील। भील यहाँ पे भी मिलेंगी, देखो गौंड मिलेगी, कोली महादेव और ठाकुर मिलेगी, ठीक है। महान लोग, महान राष्ट्र में ठाकुर रहते थे भाई, ऐसे याद करो, है ना। ठाकुरों का वो होता था ना, जज, मतलब एक तरीके से राज चलता था, तो राष्ट्र में ठाकुरों का राज चलता था, ठीक है। और महान से महादेव हो जाएगा। और ठाकुर जो होते थे वो क्या करते थे, गन वगैरह बहुत रखते थे। गॉन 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 में थोड़ा सा ना गन रिलेट करोगे, गॉन यानी गन, गन बहुत रखते थे, ठीक है, ओके। और भेलपुरी उनको बहुत पसंद थी, तो ये हो जाएगा Maharashtra. Next is Goa. Goa में देखो फेमस कौन सी है, वेलिप और गावड़ा। वेले लोग गोवा जाते हैं घूमने, है ना, मतलब जिन लोग, मतलब ऐसा आपने देखा ही होगा ना, आजकल लोग गोवा बहुत घूम रहे हैं, हर कोई को गोवा ज़रूर जाना है। तो हमने ऐसे याद कर लिया कि वेले लोग गोवा बहुत जाते हैं घूमने के लिए, ठीक है, ठीक है। और वहाँ जाके तो पूरा गावड़ा, गावड़ा से हम लोग यहाँ निकाल सकते हैं, गाते खाते पीते गाते रहते हैं, गाते से रहते हैं, ये सब करते हैं, मज़े करते हैं वहाँ जाके। तो गोवा से आप लोग ये दो चीज़ याद रखेंगे। नेक्स्ट आता है मिज़ोरम। मिज़ोरम में देखो लुशाई, चकमा, पवई, खासी जयंतिया, लकेर। वैसे देखो खासी जो जयंतियाँ ये दो मिलेंगी आपको मेघालय में सबसे ज़्यादा इसका पूछा जाता है, ठीक है। थोड़े बहुत यहाँ ट्राइब्स मिल जाएंगे बट मेनली खासी जयंतियाँ, गारो खासी जयंतिया, जैसे मेघालय में वो हिल्स है ना, वहीं फेमस ट्राइब्स हैं, वहाँ की याद करना इसको, ठीक है। मिज़ोरम, मिज़ोरम में हम लोग क्या निकालेंगे, मज़े, थोड़ा सा मज़े निकालेंगे, ठीक है। अब क्या हुआ देखो, अब हम मज़े लेने के लिए कहाँ जा रहे हैं, हमने चकमा, यहाँ से चकमा निकालो, ठीक है। तो हमने क्या किया, मज़े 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 लेने के चक्कर में पुलिस को चकमा दे दिया। अब भाई क्या होता है, जब ज़्यादा मज़े लेते हो तो पुलिस पुलिस पकड़ लेती है ना, तो जब मज़े ज़्यादा लोगे तो पुलिस पकड़ लेगी, बट हमने क्या करा, चकमा दे दिया उन्हें, ठीक है। वो हमें पकड़ ही नहीं पाई, ओके। और हम एकदम पाँव दले, मतलब कहते हैं ना दबे पाँव निकल गए वहाँ से, ठीक है। दबे पाँव क्या हुए, वहाँ से निकल गए, बिल्कुल भी हमने क्या किया, पुलिस को चकमा दे दिया, ऐसे याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद है नागालैंड। नागालैंड में देखो नागा, तो नागा से याद हो जाएगा, ठीक है। सेमा है यहाँ पे, लोथा है और कोन्यांग है, ठीक है। नाग, नाग को क्या ना करो भैया, नाग को सेमा, शाम में को, सेमा को शाम से रिलेट कर सकते हो आप लोग थोड़ा सा, तो शाम को बाहर मत लिख लो बेटा, नाग मिल जाएगा, ऐसा तो ना अंधेरा होता है थोड़ा सा, है ना, तो नाग मिल सकता है, ठीक है। लेकिन लोग क्या कह रहे हैं, अरे लोल जैसी बात कर दी, लोल का मतलब क्या होता है भैया, लोल की फुल फॉर्म बताइएगा। चलो ये देखते हैं, होमवर्क में ही दे देते हैं आप लोगों को, कमेंट करके बताओ लोल की फुल फॉर्म क्या है। तो एल ओ एल से लोथा से थोड़ा सा याद हो जाएगा, ठीक है। लेकिन लोग कहते हैं कोई ना कोई ना तो चले जा, तो कोन्या कोन्या से कोन्याक हो जाएगा। ये तीनों ट्राइब्स कहाँ मिलेंगी आपको, नागालैंड में। अब मैंने आपको बोला था मेघालय में फेमस गारो खासी जयंतिया हिल्स हैं, तो डायरेक्ट आप वहाँ से इन तीनों ट्राइब्स को याद करोगे कहाँ पे, मेघालय में। सिक्किम में है आपकी भूटिया, लिम्बो, लेपचा और तमांग, ठीक है। भूटिया, लिम्बो, लिम्बो आप ये लिम्बो से निम्बो बना लो, ठीक है। लेपचा से यहाँ पे लेपचा मिलेगा आपको और यहाँ पे तमंगा मिलेगा, ठीक है। देखो लिम्बो से हमने निम्बो बनाया, निम्बो कब मिलेगा, जब आपके पास पैसे होंगे, पैसे मतलब सिक्के, ऐसे याद करोगे, ठीक है। यहाँ से आपको थोड़ा बहुत ऐसे याद हो जाएगा, ओके। और भट्टी, भूटिया से क्या बनाओगे, भट्टी, ठीक है।
तो देखो जब हम भट्टी में काम कर रहे हैं तो हमें ज़्यादा पैसे नहीं मिलेंगे ना, आपने देखा ही होगा कोई अच्छी नौकरी करेगा तो उसे ज़्यादा पैसे मिलेंगे, तो उसके पास नोट में पैसे आएंगे। भट्टी में काम करेगा तो उसे कम पैसे मिलेंगे ना, तो कम पैसे मिलेंगे तो उसे मतलब सिक्के मिलेंगे बस, ठीक है। और वो उन सिक्कों से क्या खरीद लेगा, नींबू खरीद लेगा, ठीक है। नींबू पे लेपचा लगा लगा के, लेप लगा लगा के, मतलब नींबू का लेप बना लेगा। ऐसे होते हैं ना हम लोग वो बनाते हैं फेस मास्क, लेप वगैरह बनाते हैं तो उसमें हल्का सा नींबू डाल देते हैं क्योंकि स्किन के लिए अच्छा होता है, है ना। इस तरीके से हम सिक्किम का याद करेंगे। नेक्स्ट आता है त्रिपुरा। त्रिपुरी और टिपेरिया तो दोनों आपको त्रिपुरा से याद हो जाएंगे, और यहाँ पे आ जाएगा रियांग और ओरांग, ठीक है, ये दोनों भी और याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट इज अरुणाचल प्रदेश में आपको नईशी, गलोंग, आदि और मिशी, मिशमी, ये चार मिलेंगे अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। अरुणाचल प्रदेश में हम लोग किस तरीके से देखो याद कर सकते हैं। अरुण, अरुणाचल प्रदेश से हम लोग क्या बनाएंगे, अरुण। अरुण क्या कह रहा है कि अरुण ने नई नई मतलब क्या लिए, एक तरीके से मिशमी किशमी बनाओ। अरुण के पास नई नई किशमी की वो है टॉफ़ीज़, जो चॉकलेट आती थी ना किशमी वाली, तो अरुण के पास नई नई किशमी की चॉकलेट है और गैलॉन भरी हुई है। गैलॉन मतलब एक तरीके से आप आ, उसमें ले सकते हो, लाइक आपका जो मेज़रमेंट होता है, ठीक है। इतनी सारी उसके पास चॉकलेट है, आदि मतलब अंत ही नहीं है उसका कोई, ऐसे आप लोग याद कर सकते हो। तो ये किसके पास है, अरुण के पास है। अरुण से अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। असम में क्या क्या है देखो, बोडो, राभा, मिरी और कार्बी, ठीक है। असम में क्या है, बोडो मतलब शाम को क्या हो रहे थे, बोर हो रहे थे, बोर से बोडो आप बना सकते हो, ठीक है। शाम को हम लोग क्या हो रहे थे, बोर हो रहे थे, तो क्या किया, मिरी और कार्बी और राभा, ठीक है। तो हमने रात का प्लान बनाया कि हम रात में कार से क्या करने जाएंगे, एक तरीके से घूमने जाएंगे, बस ऐसे याद करो, ठीक है। शाम को हम बोर हो रहे थे, बोर से मतलब बोडो, तो हमने रात को कार से घूमने का प्लान बना लिया, बस ये ऐसे आपको याद हो जाएगी असम का। नेक्स्ट देखो क्या है, मणिपुर, <clears throat> सॉरी मणिपुर में थाडाओ, तंगहुल, माओ और काबुई। अटपटे से नाम होते हैं देखो ट्राइब्स के, बट हमें याद ही करना होता है, ठीक है। तो मणिपुर, मणिपुर से आप लोग निकालो मनी। अब देखो मनी से क्या क्या खरीद सकते हो, वैसे ही हम लोग ट्रिक बना देंगे। काबुल घूमने जा सकते हैं, भाई काबुल घूमने तभी तो जाओगे जब मनी होगी तुम्हारे पास, या काबुली चना तभी तो खाओगे जब मनी होगी, पैसे से चने खरीदोगे, है ना, ऐसे याद कर सकते हो। और मनी अगर आपके पास नहीं हुई तो तंगी हो जाएगी, कहते हैं ना इसके पास मनी नहीं होती बहुत, कहते हैं ना तंगी चल रही है इस टाइम पे बहुत ज़्यादा, तो तंगी से तंगखुल हो जाएगा, ठीक है। अब थाडाओ, थाडाओ से कैसे हम लोग बना सकते हैं, थार, थार बना लो कि मनी होगी तो थार भी ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी कार है, महंगी मिलती है लेकिन पैसा होगा तभी तो लेंगे। तो ऐसे हम लोग मणिपुर का याद करेंगे। उसके बाद है कर्नाटका में कौन कौन से, देखो नाईकड़ा, कोलिडोर, मार्तीमेडा, ठीक है।
कहते हैं ना कि वो इतनी ज़्यादा मतलब नाटक कर रहा था कि उसको मार ही पड़ गई, तो मार से मारती हो जाएगा और उसका ढोल बजा दिया बिल्कुल ही मार मार के, तो ढोली से कोली ढोर हो जाएगा। और फिर भी वो क्या कर रहा था, नाटक ही करे जा रहा है, नाई से मतलब नायक ही बने जा रहा है वो, नायक कहते हैं ना अभिनेता को, तो ऐसा करे जा रहा है फिर भी मार पड़ने के बाद भी, ठीक है। उसके बाद आता है तमिलनाडु में आपको मिलेगी मलयाली, इरुलर और टोडा, ठीक है। तो मलयाली यहाँ पे हो जाएगी, देखो मलयाली में थोड़ा सा मिल मल आ रहा है तो यहाँ पे ऐसे याद कर लोगे, थोड़ा सा रिलेट करो इसको। इसके बाद है इरुलर, जैसे हम कहते हैं ना मिलना हो तो रेगुलर मिलो, तो रेगुलर इरुलर थोड़ा सा रिलेट होगा, राइमिंग से बन जाएगी, ठीक है। Next is Andhra Pradesh. Andhra Pradesh में मिलेगी सुगालीस, लंबाडीस, बंजारा और कोया, ठीक है। तो याद कैसे करें, देखो अंधेरे में, अंधेरे में आपको कोई भी कुछ भी सुंघा सकता है, ठीक है। अंधेरे में आपको कोई भी कुछ भी सुंघा सकता है, ओके। तो कोई से कोया हो जाएगा और सुगा से सुगाली हो जाएगा। मेन यहाँ पे देखो सुगाली है, ये याद कर लो बस, ठीक है। उसके बाद लंबाडीज और बंजारा, ये दो भी यहाँ मिलती हैं। केरला में है पनियान और मलाई अरायन, ठीक है। अब देखो केरला से हम लोग रिलेट करते हैं हमेशा करेला। करेला खाने खा के बहुत कड़वा कड़वा मुंह हो जाता है, तो फिर मलाई खाने का मन करता है, उसके बाद हम पानी पी लेते हैं ताकि हम लोग को नॉर्मल लगे, है ना। ऐसे हम लोग इसको याद करेंगे, बहुत ईजी है। के, केरला से तो आप लोग करेला रिलेट कर लिया करो। नेक्स्ट is Telangana. Telangana में चेंचुस। ऐसा होता है ना जब मम्मी बालों में तेल लगाती है, चंपी कर देती हैं कि नहीं नहीं बाल बनाओ तेल लगा के बिल्कुल, तो हम बड़े चैं चैं करते हैं, क्या यार मम्मी तेल लगा दिया, क्या नए ज़माने में तेल कौन लगाता है, तो बड़े चैं चैं कर चैं चैं करनी पड़ती है, ठीक है। उसके बाद अंडमान निकोबार में देखो आपको निकोबरीज मिल जाएगी, तो निको यहाँ पे भी आ रहा है, निको यहाँ पे भी आ रहा है, याद हो जाएगा। नेक्स्ट इज जारावस और ओंगेस, ये दो भी मिलती है, तो इन दोनों को भी आप लोग रिलेट करेंगे थोड़ा थोड़ा, ठीक है। कुछ चीज़ें मैं आप लोगों के लिए भी छोड़ इसलिए रही हूँ क्योंकि आप लोग खुद से भी रिलेट करना सीखो, किस तरीके से आप लोग बना सकते हो। जो आप निमोनिक टेक्निक्स की हेल्प लेना चाहते हो वो ले सकते हैं, डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं। दमन द्वीप में डुबला मिलेगा, तो देखो दीव डी, ये भी डी, ये भी डी और ये भी डी, तो डी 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 हो रहा है सब कुछ, ठीक है। या फिर आ, इतना दम लगाओगे तो कोई दुबला इंसान इतना दम नहीं लगा सकता, ऐसे भी याद कर सकते हो। दादरा नागर हवेली में ढोडिया, कोकना, वरली, देखो ये दोनों अब एक ही हो गई हैं यूटी, लेकिन ये 2011 के सेंसेस है, उस टाइम पे तो अलग अलग था ना, अभी तो हो गई है ना, तो इसलिए अलग अलग पढ़ रहे हैं, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। दादरा नागर हवेली, ठीक है, तो दादरा और ढोडिया, ठीक है। आ, मतलब हमने क्या किया कि डैड ने, दादरा से निकालो कि डैड ने क्या किया हमारा, डैड ने वर्ली ली और उसको धो दिया, ठीक है, ओके। ऐसे आप लोग थोड़ा सा इसको याद करेंगे, ओके। नेक्स्ट देखो हमारे पास लद्दाख, लद्दाख में कौन सी ट्राइब है, लास्ट है ये चंगपा, चांगपा इसे बोल सकते हैं आप, ठीक है। कि आ, याद कैसे करें, देखो चांग, चांगपा से हम लोग क्या बना सकते हैं, थोड़ा बहुत रिलेट आप लोग करें। देखो लद्दाख में हम लोग बना सकते हैं कि लद गया, लद, कोई भी चीज़ लद जाती है, ठीक है। तो चारों तरफ से क्या हुआ ना, आपने देख यहाँ शीप्स देख रहे होंगे तो चारों तरफ से सब लद गए, तो चार से चांगपा, ठीक है, कि चारों तरफ से लोग क्या हो गए, लद गए पूरे तरीके से आके, ऐसे याद कर सकते हैं। तो ये थी हमारे जो ट्राइब्स की वीडियो है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में चीज़ें बताई। देखो फेमस फेमस चीज़ें, उनको प्लीज़ अच्छे से याद रखिएगा। और ट्राइब्स में ना यहीं से क्वेश्चन बन जाएगा आप लोगों का। ट्राइब का नाम दे देंगे, कौन से स्टेट में है, या स्टेट का नाम दे देंगे, ट्राइब का नाम पूछ लेंगे, ठीक है। तो बताइएगा ज़रूर आप लोगों को वीडियो कैसी लगी। I hope so ये वीडियो आपको समझ में आ गई होंगी जितनी चीज़ें मैंने आपको बताई। ज़्यादा और इस पर कौन और डीपली स्टडी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इतना भी पढ़ोगे तो एग्ज़ाम में इतना इनफ है, यहीं से ही क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। तो आप आ, मतलब एक तरीके से इत्मीनान होकर इस चीज़ को पढ़ सकती हैं। चलिए फिर ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ मैं अगली वीडियो में आप लोगों से मिलूंगी। Thank you for watching this video.